गुद मॉर्निंग अल आफ यू, मैसेल आर्पे कुमावत, मैं आइकॉनिक नर्सिंग एक्रेडिमी में आप लोग सब लोग का स्वागत करता हूँ, और मैं आप लोग को जो सब्जेक्ट पढ़ाने जा रहा हूँ, वो मेडिकल सर्जिकल रहेगा, मेडिकल सर्जिकल सब्जेक्ट के अंदर जो फर्स्ट सिस्टम में ले रहा हूँ, वो है रिनल सिस्टम, रिनल सिस्टम के अंदर हम लोग सबसे जरूरी चीज तो पहले एनार्टमी फीजियोलोजी की बात करेंगे, एनार्टमी फीजियोलोजी में इतना ब्रीफली नहीं बत पर इनार्टमी फीजियोजी के पॉर्षन में या प्लेन लिस्ट में आप लोग को मिल जाएगा इसके अलाबा हम लोग अगर मैडिकल स्रजीकल में बात करें तो रिनल सिस्टम की जितनी भी डिजीजीज होती है उतनी जो important है या फिर generally जो use आती है या फिर जो हम लोग exam time पर आती है वो सारी में आप लोग को most more important वो सारी complete करवाऊंगा इसके अंदर तो first हम लोग जो अपना system है, renal system उसकी सुरुवात करते हैं पढ़ेंगे हम लोग renal system देखें, renal system जो होता है, renal system में हम लोग बात करें तो आप लोग को पता भी होगा कि renal system जो है वो एक तरीके से excretory system होता है, अपनी body का excretory system होता है जो क्या करता है, waste product को अपनी body से throw out करता है, यानि कि बहार निकालने का काम करता है body का जो waste product होता है, उसको बहार निकालने का काम करता है यह हम लोग देखें कि इसमें renal system के अंदर, अगर हम लोग इसके एनार्ट में physiology की बात करें तो इसमें कुछ most most सा मैं आप लोग को एक बार overview देता हूं ताकि आप लोग को थोड़े दिक्कत आएगी नि, तो इसके अंदर देखो हम लोग, mainly आप लोगों ने पहला देखा कि यह renal system जो होता है वो तरीके से excretive system होता है, अब इसके अंदर कुछ organs आते हैं system है तो बहुत से organs से मिलके ही बना होगा, तो इसके अंदर कुछ organs आते हैं जैसे हम लोग major organs की बात करें, तो पहला आता है इसके अंदर kidney दूसरे आते हैं ureters, उसके बाद में आता है urinary bladder और उसके बाद में आते हैं urethra यह चार हम लोग manly organs इसके अंदर count करते हैं, मैं आप लोग को इसका diagram बनाग एक बाद समझा देता हूँ यह देखिए, renal system का diagram, simple सा एक और ने, यह देखिए है right kidney यह है left side kidney यह left kidney यह right kidney जो होती है, वो slightly down होती है left kidney की बजाए वो इसलिए होती क्योंकि उपर की तरफ जो organ है lever जो होता है, वो right side के अंदर होता है, वो slightly इसको पेस कर देता है इसकी वज़े से क्या होता है, one to two centimeter जो है, वो right side की जो kidney होती है वो down होती है, बजाए left kidney की ठीक है, तो one in pair होती है kidneys, उसके बाद में ureters आते हैं ये देखिए ureters जो एक pipeline structure बनी हुई है, ये ureters आते हैं ये ureters क्या काम करते हैं, जो kidney से urine का filtration होता है filtration होने के बाद में जो urine bladder तक आना होता है या urinary bladder में आके जो store करना होता है, उस urine को एक pathway देते यानि कि एक ऐसी pipeline जो kidney और urine ब्लैडर होता है, उसको जोडने का काम करते हैं वो ureters कहलाते हैं, तो ये है ureters हर एक kidney से, दोनों kidney से एक एक जो ureters है वो carry करते हैं उसके बाद में जो third part है, वो है urine ब्लैडर देखो, urinary bladder जो होता है, वो एक तरीके से pouch-like structure जो क्या करता है urine को store करने का काम करता है, इसका most एक ही काम होता है वो है urine को store करने का, और store करने के बाद में क्या होता है यहाँ पे ureters पे inspectors लगे वे रहते हैं, जो क्या करते हैं अगर urine, अगर urine से यह full भर जाता है, तो उसके बाद में urge होती है urination के लिए, तो उसका हम लोग को message मिलता है तो urinary bladder का एक ही काम हुआ कि यहाँ पे जो urine होता है, उसको store करने का और उसके बाद में जो end part आता है, हमारे पास वो है urethra जो pathway होता है, urine को urinary bladder से बाहर के environment में पास करने के लिए तो यह एक general सा overview आप लोग के सामने है, देखिए यह structure जो आप लोग के सामने मैंने बनाई है, renal system की जिसमें हम लोगों ने count किया है kidney को, ureters को, urinary bladder को और urethra को इतना समझ में आया, उसके बाद में मैं आप लोगों से बात करूँगा, कि जो cranial system होता है उस renal system का most work क्या होता है, अपनी body के अंदर जो उसका work होता है, वो क्या होता है देखिए मैं एक बार आपको बता देता हूं लोड़ा सा देखिए इसका जो function होते हैं, पहला जो काम होता है, पहली चीज तो west, जो product होते हैं, उनको बाहर निकालने का काम करता है उसके बाद में जो है, आपके body की pH को regulate करने का काम करता है, आपका renal system इसके अलावा, blood pressure जो होता है, उस blood pressure को maintain करने का काम ही, renal system का ही होता है, तो यह जो था आपने पास renal system के बारे में एक जनरल सा ओवर दी, अब इसके अंदर हम लोगों ने system, वो जो organs पड़े हैं, उनके बारे में जो briefly जो है, आप लोग को मिल जाएगा, anatomy physiology के portion में, यह मैंने आप लोग को जनरली बता है, यह कि मेरा जो portion हो medical surgical का है, तो आप लोग को वहाई anatomy physiology के अंदर आप लोग को सहुलियत रहेगी, इसके बार में और पढ़ने के लिए, तो हम लोग जो है medical surgical में, renal system से एक disease लेके आ रहे हैं, उस disease का नाम है, glomerulonephritis, glomerulonephritis, देखे, glomerulonephritis जो disease है, पहली बात मैंने आप लोग को बताया कि renal system बढ़ रहे हैं, तो यह related किस्से हैं, सीधा सा renal system मतलब हम लोग बात करेंगे किस्से, kidney से, glomerulonephritis, एक structure होती है, जो किसके अंदर होती है, नाफ्रोन के अंदर, देखे, इसका फंडा समझे आप लोग, आप लोग को पता होगा, कि जो kidney होती है, उसकी basic unit होती है नाफ्रोन, उसी नाफ्रोन के अंदर एक structure होती है, जिसको हम लोग बोलते है, glow meruli i है, glow merulus, glow merulus, ये जो glow merulus structure होती है, वो एक तरीके से blood vessels होती है, blood vessels होती है, फ्रीके, अब देखो, इसके अंदर आप लोग में आप को structure बना के बता देता हूँ, फोड़ा सा, इस तरीके से आपने ने पढ़ा भी होगा, इनाटमी फिजियोलोजी के अंदर और अच्छे तरीके से आ जाएगा लेखे ब्लड वैसल्स होती है अब इसके अंदर जो है वो एफरेंट सप्लाई होती है और यहां से इफरेंट याने कि जो ब्लड वैसल्स आयएगी फरेंट बोलेंगे उसको जैसे इसके अंदर आयएगी यहां पर क्या होगा एक ब्लड वैसल्स का गुच्छा बनावा रहेगा इसको बोलते हैं आप लोग गलो मेरूलस इस पार्ट को बोलते हैं गलो मेरूलस यह जो structure बनी है अपने सामने अब यहां से क्या है जो blood आया filter होने के लिए इस nephron के अंदर तो यहां पे क्या हुआ यह जो गुच्छा बनावा blood vessels का इसको ग्लो मेरुलाई बोलाई और ग्लो मेरुलाई बोलेंगे इस ग्लो मेरुलाई इस पूरी structure को बोलेंगे जो यह blood vessels से इनको ग्लो मेरुलाई बोलेंगे इसके बाद में क्या होती है filter होने के बाद यह आगे चले जाते है तो आगे देखिए इसके अंदर यह जो structure होती है मैं आप लोगों जो बताना चाहता हूँ वो यह चीज है कि आपके पास यह जो structure है इस blood vessel की इस structure के अंदर क्या होता है inflammation हो जाता है क्या होता है inflammation हो जाता है inflammation होगा तो simple सी चीज़ आज तक पढ़ते हैं कि जो उसका function होगा वो altered हो जाएगा inflammation जब भी होता है तो जिस चीज़ का function होता है वो altered हो जाएगा अब यहां यहां नेफरोन का क्या काम होता है यहां फिर ग्लोमेलरस का क्या काम होता है filter करने का तो जब plasma या blood इसके अंदर आएगा तो यह सही तरीके से filter नहीं कर पाएगा क्यों नहीं कर पाएगा क्योंकि जो इसकी structure है उसके अंदर alteration आ गया है ठीक है यह जो disease है वो कोज हो गई है वो किसी भी कारण से कोज होती है बाद में बात करेंगे हम लोग तो इसकी जो structure होती ही जो basic structure होती है इसके अंदर क्या होता है damage होना start हो जाता और damage होने की वज़े से या फिर inflammation की वज़े से क्या होता है जो इसका function altered होता है और उसी को हम लोग उसी inflammation को हम लोग क्या बोलते हैं Glomerulonephritis एक बार फिर से में repeat कर देता हूँ देखे Glomerulitis का मतलब हुआ कि inflammation of the Glomerulus देखो यह word जो है खुद भी इस चीज को define कर रहा है कि जो Glomerulitis होता है इसके अंदर आइटीस का मतलब यह क्या हो गया inflammation हो गया यानि कि Glomerulitis के अंदर जो है inflammation के condition हम लोग को देखने को मिली और उसी condition को हम लोगोंने सीधा सा मिला क्या बोल दिया Glomerulonephritis simple सा यह trick जो है यह जो word है उसका मतलब यह है कि अगर kidney disease है और kidney disease के अंदर Glomerulitis जो structure होती है अगर उसके अंदर inflammation हो जाता है या Glomerulitis के अंदर infection हो जाता है inflammation हो जाता है तो उस condition को हम लोग सीधा सा क्या बोलेंगे Glomerulitis Glomerulonephritis अब Glomerulonephritis जो condition है वो arise इसलिए होती है क्योंकि काफी बार क्या होता है कि जैसे नेफरोटिक सिंड्रोम हो गया या फिर नेफरोइस्कलरोसिस हो गया या हाइपर लिपीडिमिया हो गया तो इन conditions की बार-बार recurrent होने से क्या होता है बार-बार रियकर होती है जिसकी वज़े से क्या होता है यह जो condition है या Glomerulonephritis जो है हम लोग को देखने को मिलते है तो simple सा इतना ही है कि inflammation अगर Glomerulose का हो रहा है किसकी वज़े से हो रहा है कि अगर नेफरोटिक सिंड्रोम की condition नेफरोस्कलोरोसिस की condition या हाइपर लीपीडी में के condition बार-बार में रीकरंट हो रही है तो यह क्या करेगा आपके नेफरोंस को डेमेज कर देगा Glomerulose को डेमेज कर देगा और वो डेमेज होना या inflammation होना की condition हम लोग का कहलाती है Glomerulonephritis यह आप लोग को समझ में आया इसके बाद में हम लोग इसके एक जनरल सा हम लोग बात करेंगे इसके etiology और risk factors की यह definition आप लोग को तक समझ में आ गई है यह बाद लिख देता हूँ ताकि बाद में repeat करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी हम लोग ने इसकी definition देखी उसके बाद में इसके risk factor देखेंगे हम लोग यह causes जिनको बोल सकते हैं हम लोग causes देखेंगे causes के अंदर फर्स हम लोग बात करेंगे streptococcal infection की देखो सबसे must जो होता है इसके अंदर streptococcal infection streptococcal infection must thing होती है इसके अंदर glomerular nephritis को cause करने के लिए streptococcal infection हो must होता है streptococcal infection चाहे skin में हो skin का भी हो सकता है या फिर इसके अलावा हम लोग बात करें तो throat का भी हो सकता है throat या skin का infection streptococcal infection की वज़े से हुआ और यह क्या करता है यह infection जो है वो move कर जाता है या फिर spread बोल सकता है हम लोग spread कर जाता है kidney तक और अगर kidney तक spread कर जाता है तो streptococcal infection है वो वहाँ पे जाके cause कर देगा या inflammation की condition हमारे लिए arise कर देगा और उस condition को हम लोग क्या बोले है glomerular nephritis next हम लोग बात करते है इसके अंदर hereditary disease हो सकती है first हम लोग को ने देखा streptococcal infection हो सकता है next हो सकता है hereditary disease हो सकती है genetically problem इससा हम लोग को देखने को मिल सकती है next हम लोग बात करेंगे इसके अंदर immune disease यह भी important है याज रखने की चीज समझने की चीज immune disease या फिर autoimmune disease या इस सोट कहें तो आपन SLE systemic lupus athematos athematos ठीक है यह condition हम लोग को देखने को मिलती है यानि की पहला हम लोगों ने देखा उसको infection हुआ दूसरा हम लोग उसको hereditary कोजेस की वज़े से हम लोग को glomerul nephritis देखने को मिल सकता है यह इसके अलावा जो immune disease है या autoimmune disease है जिसके अंदर systematic lupus arythematos जो एक तरीके से condition होती है disease होती है वो हम लोग को इसकी वज़े से भी क्या होता है glomerul nephritis हो सकता है इसलिए हो सकता है क्योंकि autoimmune disease के अंदर क्या होता है जो antigen antibody होते है वो क्या करता है जो antibody होती है अपने खुद की antibody होती है वो क्या करती है अपने system की cells को या अपनी body की cells को destroy करने लग जाती है और जब autoimmune disease हम लोग को अगर glow merulonephritis के अंदर बात करें तो systematic lupus erythematis के अंदर क्या होता है कि जो अपनी antibodies होती है वो खुद ही glow merulose को destroy करने लग जाती है जिसकी वज़े से क्या है inflammation की condition हम लोग को देखने को मिलती है यह damage हो जाता है उस condition को glow merulonephritis के अंदर हम लोग अच्छे से देख सकते हैं नेक्स हम लोग इसके कोज की बात करें तो diabetes का कोज हो सकता है diabetes की वज़े से भी हो सकता है नेक्स हम लोग बात करें तो high blood pressure भी कोज कर सकता है हाई blood pressure भी coach कर सकता है इसके अलावा vasculitis vasculitis जो आप लोगों ने condition देखी भी होगा काफी बार कि जो blood vessels है उसका inflammation होता है चाहे vasculitis हो या endocarditis हो vasculitis हो या endocarditis हो इन दोनों conditions के अंदर क्या होता है जो inflammation होता है जो infectious agent होता है वो क्या होता है vary कर जाता है या फिर spread हो जाता है और वहाँ से kidney तक पहुंच जाता है circulation के थूँ और क्या कर देता है glomerulus को destroy करने का काम करता है damage करने का काम करता है जिसकी वज़े से क्या है glomerulus nephritis हम लोग को conditions देखने को मिलती है ठीक है तो इसके अंदर हम लोग उना next क्या माना high blood pressure हो गया इसके अलावा endocarditis या फिर vasculitis इन conditions के थूँ भी क्या हो सकता है glomerulus nephritis को जो सकता है next हम लोग बात करेंगे viruses के infections की वज़े से काफी बार HIV हो गया इसके अलावा hepatitis B, hepatitis C इसकी वज़े से भी क्या हो सकता है glomerulus जो है वो damage हो सकता है viruses की वज़े से जैसे हम लोग बात करें HIV हो गया hepatitis B और C दोनों से क्या हो सकता है glomerulus nephritis condition जो हम लोग को देखने को मिल सकती है तो यह जो है जनरली इसके कोजियस है या etiology है जो या risk factor है जो क्या करते हैं हम लोग glomerulus nephritis कोज करते हैं हम लोग फस्स देखेंगे इस्टो में इस्ट्रेफ्लोग उकल इंफेक्शन हुआ hereditary भी हो सकता है immune system की वज़े से भी हो सकता है diabetes की वज़े से भी हो सकता है high blood pressure है उसकी वज़े से भी हो सकता है endocarditis या vasculitis की वज़े से भी cause हो सकता है या virus या HIV virus के अंदर हम लोग count करेंगे जैसे HIV हो गया hepatitis B हो गया C हो गया इसकी वज़े से क्या है glow marlonephritis की condition हम लोग को देखने को मिल सकती है ये सारा हम लोगों ने पढ़ा risk factor या causes या इसकी etiology next हम लोग बात करेंगे इसके types की next हम लोग बात करेंगे इसके types की तो types में देखिए types की बात करेंगे इसकी एक होता है acute glow marlonephritis दूसरा होता है chronic glow marlonephritis देखो acute glow marlonephritis जो होता है वो 5 to 21 days की अगर मान लीजिए कि staphylo cocos infection जो है वो 5 to 21 days के अंदर अकर हो जाता है 5 to 21 days के अंदर अगर staphylo cocos infection जो होता है वो अकर हो जाता है तो उस condition के अंदर glow marlonephritis होगा उसको हम लोग बोलेंगे acute यानि की sudden onset होता है इसका यानि की suddenly मान लीजिए 5 to 21 days के अंदर staphylo cocos को damage कर दिया है, तो उस condition को हम लोग बोलते हैं, acute glomerulone arthritis, वहीं पर हम लोग बात करेंगे chronic glomerulone arthritis, जिसके अंदर क्या होता है, यह तरीके से gradually occur होता है, यानि कि ऐसा नहीं कि suddenly तो acute हो गया है, लेकिन अगर मान लीजिए, recurrent बार-बार में किसी चीज का episode हो रहा है, तो वो क्या करता है, कि बार-बार में लंबे time तक, यहां तक कि years तक ही हो जाता है, यानि कि लंबे time तक, सालों तक इसका पता नहीं चलता है या फिर चलता है, तो बहुत दीरे-दीरे damage करता रहता है, अगर ऐसी condition हम लोग को देखने को मिलती है तो उसको हम लोग chronic glomerulonephritis कहते हैं, यानि कि inflammation होता है, infection जो होता है या जो damage होता है, glomerulose का वो क्या होता है, दीरे-दीरे recurrent infections की वज़े से दीरे-दीरे damage होता रहता है तो अगर वो condition जो लंबे time तक हम लोग को देखने को मिलती है, लंबे time बाद में देखने को मिलती है, तो हम लोग उसको बोलते है chronic glomerulonephritis ये दो इसके type होते हैं हम लोग इन दो types के अंदर simple सा इतना ही ध्यान रखना होता है कि acute के अंदर और chronic जैसा word के according आब लोग पढ़ता है हम इसा वैसा ही, acute और chronic जो है, वो इस तरीके से हम लोग इनके अंदर ध्यान रखेंगे next हम लोग बात करेंगे इसकी pathophysiology की जो बहुत important भी कह सकते हैं हम लोग, बहुत important है देखे pathophysiology की बारे में बात करेंगे pathophysiology की बात करेंगे तो जैसे मान लीजिए, कोई भी ideological coach हम लोगों ने वहाँ पे ले लिया जैसे कोई भी ideological coach हम लोगों ले लिया अब यहाँ पे क्या होगा जब भी कोई infection होता है तो अपनी body के अंदर क्या किया जो antigen होता है वो क्या हो गया हमारी body के अंदर release हुआ या circulation के थुरू क्या चला गया antigen हमारी body में चला गया, देखे अगर antigen हमारी body में चला गया तो antigen जाने के बाद में क्या होता है जो antibody का formation होता है formation of antibody अब antibody का formation होने के बाद में क्या होता है antigen antibody complex का निर्मान होता है अब antigen antibody जब complex का निर्मान होता है तो उसके बाद में आप लोगों ने देखा होगा और यह जो antigen antibody complex का जो निर्मान होगा वो किसमें होगा? antigen antibody complex in glomerulus जहान देने की चीज़ है कि glomerulus के अंदर क्या होगा? antigen antibody complex का निर्मान होगा antigen antibody complex बनने के बाद में क्या करेगा आप लोग को पता है कि इसके बाद में क्या होता है कि inflammatory response हम लोग को देखने को मिलता है inflammatory response देखने को मिलेगा अब inflammatory response देखने को मिलेगा तो उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे इसके अंदर देखने वाले चीज, ये चीज हो गई, पहले क्या हुआ, मैं एक बार फिर से repeat कर देता हूँ, इतिलोजी कोज की वज़े से क्या हुआ, एंटीजन हमारी circulation में गया, circulation में जाने के बाद में क्या हुआ, antibody का निर्मान होने के बाद में क्या है, ये दोनों मिले और antigen antibody complex बना लिया, किसमें glomerulus में, और उसके बाद में क्या हुआ, inflammatory response हम लोग को देखने को मिला, inflammatory response देखने के बाद में हम लोगों ने देखा इसके अंदर कि आगे क्या changes होता है, इसको एक बार मैं erase कर देता हूँ, आगे जो change होगा, वो इस तरीके से होगा, कि जो epithelial cell होती है, कि इसके अंदर glomerulus की जो layer होती है, जो glomerulus होता है, उसकी जो epithelial cells होती है, उसकी जो lining है, वो क्या हो जाती है, उसके अंदर thickness आजाती है, कहने का मत्तब जो glomerulus की epithelial cell या फिजो cells की जो lining होती है, जो valve बनती है, उसके अंदर क्या होता है, proliferation होना start हो जाता है, और proliferation की वज़े से क्या होता है, जो thickness होती है, वो हम लोग को उसके बाद में क्या होगा, जो glomerulus है, उसकी epithelial cell है, या lining है, उसके अंदर क्या होता है, proliferation होना start हो जाता है, जिसकी वज़े से क्या है, हम लोग को देखने को मिलेगा कि glomerulus की जो wall है, या उसके अंदर क्या है, थीकनेस आना start हो गई है, अगर थीकनेस आ गई है, तो simple सी बात है, कि जो plasma या जो blood है, उसमें GFR जो rate होती है, या glomerulus filtration जो rate होती है, वो decrease हो जाएगी, अगर GFR decrease हो गई है, तो उसके बाद में क्या होगा, GFR decrease होने की वज़े से, जो sodium और water जो है, उस sodium and water का जो है, वो body में retention होना start हो जाएगा, अगर sodium और water का retention होना start हो गया है, तो उसके बाद में क्या होगा, इडिमा या hypertension की condition हम लोग को देखने को मिलेगी, और उसकी वज़े से क्या है, हम लोग को अगर इडिमा देखने को मिलता है, तो उस condition के बाद में हमारे पास यही रहता है, कि जो glomerulus है, वो damage हो गया है, उसकी filtration rate पूरी घड़ गई है, जिसकी वज़े से हम लोग उसको क्या बोलेंगे, glomerulo, nephritis हम लोग को देखने को मिलेगा, यह simple सी आप लोगों ने pathophysiology देखी इसकी, pathophysiology के बाद में हम लोग बात करेंगे इसके clinical manifestations की, देखे, clinical manifestations की बात करें हम लोग, तो सबसे पहला इसके अंदर हम लोग देखेंगे, कि जो patient के अंदर हम लोग को first देखने को मिलेगा, वो मिलेगा flank pain, वो इसलिए हैं, व्युक्कि जो kidney होती है, वो flank area के अंदर होती है, तो patient के अंदर हम लोग को देखने को मिलेगा, कि patient को flank area के अंदर pain का जो है, वो सिकायत रहेगी, इसके अलावा, formy urine वहाँ पे हम लोग को देखने को मिलेगा, formy urine, formy urine केने का मतलब, वहाँ पे क्या होता है, जब भी आप लोग को देखा होगा, कि protein area जो है वो, patient के अंदर हम लोग को, इस condition में मिलेगा, प्रोटीन यूरिया मिलेगा, अब प्रोटीन यूरिया मिलता है, तो वो क्या करता है, urinary tract जो होती है, उसकी surface area को कम कर देता है, अब किसी जगे का surface area कम होता है, तो उसकी वज़े से क्या है, हम लोग को, जब urine pass out होगा, तो हम लोग को देखने को मिलेगा, कि जो urine है, वो एक तरीके से, forming form में हम लोग को, देखने को मिलता है, next हम लोग बात करते है, cola curl का urine, यानि कि, जो urine का color है, वो, cola color में हो जाएगा, या iced, आइस्ड जो tea होती है, उस color के अंदर हम लोग को मिलेगा, यानि कि, जब भी percent जो है, urine pass out करेगा, उसके साथ हो सकता है, कि RBC के कुछ content हम लोग को, देखने को मिले, next हम लोग बात करेंगे, इसके अंदर, जो next हम लोग को देखने को मिलेगा, वो मिलेगा, oliguria या dysuria, देखिए, दो conditions है, oliguria और dysuria, oliguria के अंदर क्या होगा, जो GFR rate घट गई है, तो जिसकी वज़े से क्या होगा, वहाँ पर, urine जो है, वो formation कम होगा, और urine का formation कम होगा, तो उसका जो, throughout करने का, जो है, वो भी, यानि कि capacity जो होती है, या फिर जो urine pass out हो कम हो जाएगा, उसके अलावा, dysuria होगा, जिसके अंदर हम लोग को देखने को मिलेगा, कि, पैसेंट को difficulty in urination हम लोग को देखने को मिलेगा, silent symptoms के तोर पर, next हम लोग बात करेंगे इसके अंदर, जो है, जो clinical symptoms है, वो हम लोग को देखने को मिलेगा, पैसेंट के अंदर जो condition आएगी, काफी बार क्या होता है, कि anime की condition हम लोग को देखने को मिलती है या फिर kidney failure की भी हम लोग को देखने को मिलती है anime की condition इसलिए देखने को मिलती है क्योंकि patient के अंदर क्या है जो kidney होती है kidney का एक और काम होता है वो होता है erythropo protein का निर्मान करने का अगर erythro protein का निर्मान नहीं हो रहा है तो वहाँ पे RBC का निर्मान भी नहीं होगा अगर RBC का निर्मान नहीं होगा तो patient के अंदर anemia की condition हम लोग को देखने को मिलेगी उसके साथ साथ में हम लोग को देखने को मिल सकता है कि patient की kidney जो है उसको भी fail हो सकती है या kidney failure के chances भी हम लोग को देखने को मिल सकते हैं अगला हम लोग बात करेंगे silent symptoms की तो hypertension patient के अंदर देखने को मिल सकता है hypertension इसलिए देखने को मिल सकता है क्यों क्योंकि sodium और water का जो retention है वो बहुत ज़्यादा patient के अंदर देखने को मिलता है जिसकी वज़े से या sodium का retention जो है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा जिसकी वज़े से hypertension की condition patient के अंदर देखने को मिल सकती है अगला हम लोग बात करेंगा fluid के retention की या edema की condition हम लोग को देखने को मिल सकती है अब GFR rate अगर घट गई है GFR rate अगर घट जाती है तो सिधी जी बात ही होती है कि जो fluid बाहर एकर नहीं निकल रहा है तो वहाँ पर क्या होगा fluid का accumulation होगा है retention होगा जिसकी वज़े से क्या है हम लोग को patient के अंदर edema की condition या fluid के retention की condition हम लोग को देखने को मिलेगी तो यह जो है आप लोग के सामने simple से इसके clinical manifestation glomerulone aphritis के देखने को मिलेगा flank pain होगा, firmy urine होगा, cola color urine या acidity urine हम लोग को देखने को मिलेगा इसके अलावा hematuria होगा, इसके अलावा oliguria, dysuria, anemia की condition या kidney failure की condition भी हम लोग को देखने को मिल सकती है या फिर जो hypertension की condition है वो देखने को मिलेगी या fluid का जो retention है या जो edema की condition है वो हम लोगों को इस glomerulone aphritis disease के अंदर patient के अंदर clinical manifestation के तोरने पे देखने को मिलेगी या आप लोग को समझ आया होगा, उम्मीद है इसके बाद में हम लोग इसके जो management की बात diagnostic valuation की बात करेंगे तेखे diagnostic valuation के अंदर क्या क्या आता है diagnostic valuation की बात करेंगे तो सबसे पहली diagnostic valuation के अंदर हम लोग देखते हैं कि patient का history collect करते हैं history collect करने के अंदर हम लोग देखते हैं कि patient को streptococcal infection है वो तो अग नहीं हुआ है चाहिए strep throat हो या फिर या तो step throat हो सकता है या skin का infection हो सकता है उसके बाद में हम लोग करते है patient का physical examination history collection और physical examination उसके बाद में हम लोग patient का urine analysis करते हैं urine analysis के अंदर हम लोग क्या करेंगे urine analysis के अंदर हम लोग देखेंगे urine का color कैसा है या फिर हम लोग सीधा सा बात करें तो इसके अंदर जो उसकी chemistry है urine की जो chemistry है उसका पूरा हम लोग check up करेंगे जिसकी वज़े से क्या है हम लोग को glomerular nephritis की कोई condition है वो तो पता कर सके ये इसके अलावा हम लोग अगर autoimmune disease है तो उसके लिए क्या करेंगे biopsy biopsy करेंगे अगर autoimmune disease है तो उसको diagnose करने के लिए biopsy हम लोग करेंगे इसके अलावा हम लोग लेते हैं blood test blood test करेंगे इसके अंदर blood test करेंगे और उसके बाद में हम लोग जो last इसके अंदर evaluation देखेंगे वो है अपना USG ultrasonography, USG of kidney जिसके अंदर क्या होगा अगर kidney के अंदर कुछ changes अगर agglomeral nephritis में CDC बात है यह नफ्रांच के अंदर changes आएंगे तो हम लोग उसको जनरली एक टाइम पर examination कर सकते हैं कि अगर उसके अंदर accumulation हो रहा है कुछ changes आ रहे हैं तो USG हम लोग पेसेंट के अंदर perform करते हैं जिससे क्या है glomeral nephritis की condition जो हम लोग को generally पता चल सकती है तो सीधा सा मतलब diagnostic evaluation में हम लोग क्या करेंगे history collection करेंगे, physical examination करेंगे, urine analysis करेंगे, biopsy करेंगे, blood test करेंगे और USG of kidney करेंगे, जिससे पता चल जाएगा कि हम लोग को कि patient के अंदर ये जो condition है वो glomeral nephritis confirm हो जाएगा, उसके बाद में हम लोग सीधा सा चलते हैं इसके management पे, देखें, management जो है वो किस तरीके से होगा, glomeral nephritis का glomeral nephritis का हम लोग जो management करेंगे, पहली चीज तो glomeral nephritis का जो management होता है, वो आप लोग धान रखें, कि या तो disease की severity पे धान रहेगा, या इसके causes पे धान रहेगा, यानि कि इसका जो management होता है, वो vary होता है, अगर severity ज्यादा है तो उसके according इसका management change करेंगे, तो कहने का मतलब जो management है, वो according to situation, causes, या फिल, जो severity होती है, जो symptoms होते हैं, उसके according हम लोग को अलग-अलग management इसका देखने को मिलेगा, एक general management हो आप लोग को बताता हूँ, और इसके अंदर एको चीज ध्यान रखने की होती है, कि जो blood pressure होता है, must आप लोग को सबसे जरूर क्योंकि इसके अंदर sodium का retention बढ़ जाएगा, water retention बढ़ जाएगा, तो जो blood pressure है, उसकी tendency ज्यादा हो जाती है, तो इसलिए जो must thing होती है, वो global nephritis के अंदर यही होती है, कि आप लोग इस blood pressure को control करें, सबसे पहले, आप लोग का management यही रहेगा, उसके बाद में जो general management होता है, अब हम लोग देखेंगे, इसके अंदर dialysis का, देखें, dialysis करेंगे, dialysis इसलिए करेंगे, क्योंकि dialysis अगर हम लोग ने नहीं किया, तो हो सकता है कि other organs है हमारी body के अंदर, वो affect हो या उनके fail होने के chances रहते हैं, क्योंकि fluid का accumulation भी जादा है, और retention भी जादा हो रहा है, तो उस इसलिए, जो dialysis है, वो west product को बाहर निकानने के लिए, सबसे पहले हम लोग perform करेंगे, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे, medications की, या medical treatment की, तो medications के अंदर हम लोग देखेंगे, medications के अंदर हमारा यही मोटो रहेगा कि, पहली चीज तो water का retention ज्यादा हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, patient को diuretics देंगे, diuretics patients को देंगे, इसके अलावा, आप लोग धान रहे हैं कि इसके अंदर autoimmune disease के वज़े से भी जो immuno, जो glomerul nephritis है, वो condition हम लोग देखने को मिली है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, patient को immunosuppression, immunosuppression जो drugs होती है, वो देते हैं, immunosuppression जो drug होती है, वो हम लोग को patient को देते हैं, इसके अलावा, anti-hypertensive drug, मैंने आप लोग को बताया है कि blood pressure को भी maintain करना जरूरी होता है, तो anti-hypertensive, जो drug है, वो हम लोग को patient को देनी होती है, जिसकी वज़े से क्या है, patient के अंदर जो generally हम लोग को, जो sign and symptoms दिख रहे हैं, उनका हम लोग management कर सके, next हम लोग बात करेंगे, management के अंदर है कि, अगर आप lifestyle को change करते हैं, तो उसकी वज़े से भी क्या हो सकता है, आप लोग इसको manage कर सकते हो, अगर lifestyle change करते हैं, तो इसके अंदर आप lifestyle change करने के अंदर आप लोग क्या क्या देखोगे, कि सबसे पहली चीज, कि sodium और water जो level है, sodium and water का जो consumption है, वो आप लोग क्या करेंगे, बहुत कम कर देंगे, या patient को हम लोग advise करेंगे, कि sodium और water का consumption बहुत कम कर दें, इसके अलावा, जो protein intake है, अब protein urea भी condition हम लोग को देखने को मिल सकती है, इसलिए protein का जो intake है, वो भी क्या कर देगा, patient को, बहुत minimal कर देंगे, अगर बहुत minimal कर देंगे, तो उससे क्या होगा, protein जो है कि condition हम लोग को देखने को नहीं मिलेगी, इसके अलावा, दूसरा हम लोग calcium supplements की जो है, वो requirement बढ़ा देंगे, calcium supplements जो है, वो patient को ज़्यादा देंगे, ठीक है, इसके अलावा, next हम लोग patient को जो है वो exercise के लिए advise करेंगे patient को, कि वो better exercise करें, अपनी body के weight को manage करें, तो यह इसके अंदरा का lifestyle के अंदर हम लोगोंने change किया, खाने पीने में change किया, डायट प्लान में change किया, तो हम लोग glomerul on aphritis, सीधा सा देखा जाए, तो हम लोग देखो कि जो glomerulus है, उस पर कोई effect ना आए, इसलिए क्या करते है, sodium और intake जो है, water का intake कम करते हैं, क्योंकि retention पहले से ज़्यादा हो रहा है, तो इसको manage करने के लिए, lab style में change करेंगे, इसके अलावा दूसरा हम लोग एक तरीके से subside अगर management देखें इसका, तो patient को जो है, हम लोग कोई ना कोई exercise करवाते हैं, specific exercise की बात करेंए, जैसे मान लीचे dancing करवा दिया, या फिर इसके अलावा, कोई lymphatic massage करवा दिया, जिससे क्या होगा, edema कम हो पेसेंट के अंदर, अगर dancing करवाएंगे, ये सब करवाएंगे, तो उससे क्या होता है, exercise करवाएंगे, तो उससे क्या होता है, जो blood का circulation है, वो ज्यादा होता है, अगर body के अंदर blood का circulation बढ़ेगा, तो simple सा यही होता है, कि वहाँ पे filtration का, कुछ ना कुछ अच्छा effect हम तो जिसकी वज़े से क्या है, पेसेंट के अंदर, हम लोग इसके complications या पि ग्लोमडोन और जो नेफ्राइटिस होता है, उसको कुछ हद तक manage कर सकते हैं, तो ये simple साम लोगों ने कुछ इसका management देखा, इसके अंदर हम लोगों ने कुछ इसका management देखा, इसके अंदर हम ज्यादा देने, इसके लाव exercise करवानी है, बैसिक जो support होता है, वो हम लोगो पेसेंट को provide करवाना, जिसे massage हो गया, exercise जो provide हम लोग ज्यादा करवाएंगे, ताकि पेसेंट का circulation अच्छा हो, massage इसलिए करवाएंगे, कि इडिमा की condition हम लोगों देखने को मिलिये, तो इडिमा complications की बात करें हम लोग, complications के अंदर देखिए, complications में हम लोग देखेंगे, कि अगर acute और renewal failure वहाँ पे पेसेंट के अंदर हो सकता है, acute और renewal failure, क्योंकि kidney के अंदर बहुत ज़्यादा problems आ रही है, तो acute और renewal failure वहाँ पे हो सकता है, इसके अलावा hypertension की condition, अगर ऐसी condition है, तो वहाँ पे global nephritis के chances बहुत ज़्यादा होते हैं, दूसरा हम लोग बात करेंगे, electrolyte imbalance, यह इसलिए होता है, क्योंकि आप लोगों ने देखा भी होगा कि अंदर जो best product है, वो बहार नहीं निकलते हैं, यह फिर इसके अलावा, जो balance है, यह इसके अंदर जो complications है, वो है, CHF का, congestive heart failure का, CHF, condition हम लोग को देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो fluid का overload है, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, fluid overload ज़्यादा होने की वज़े से क्या है, हम लोग को as a complication, percent के अंदर, glomeral nephritis में CHF के conditions को, हम लोग ज़्यादा यह जो है, वो vary करने के काम करता है, तो यह इसके कुछ simple से complications थे, जो percent को glomeral nephritis के अंदर, बढ़ाने का काम करता है, next हम लोग बात करेंगे इसका जो अपना जो सबसे must होता है, जो नर्सिंग के अंदर हम लोग काम में रहने हैं, जो वाली चीज होती है, वो होती है, नर्सिंग diagnosis यह नर्सिंग management, देखिए, नर्सिंग management की बात करें हम लोग, तो इसके अंदर नर्सिंग diagnosis कुछ बनेंगे, आप लोग को journal diagnosis बता देता हूँ, जो इसके अंदर बनेंगे, पहला जो है वो diagnosis है, आपके पास excessive fluid volume, excess fluid volume, इसके अलावा, activity in tolerance, activity in tolerance or risk for injury, next you have risk for injury, और next जो है वो risk for infection, यह चार नर्सिंग diagnosis आप लोग को इस glomerulone arthritis के अंदर बनाने की ज़रत है, या फिर manage करने की ज़रत है, जिसके थुरू आप क्या कर सकते हो, fluid के volume को maintain कर सकते हो, इसके अलावा, activity in tolerance की condition हम लोग को देखने को मिल सकती है, injury की condition मिल सकती है, infection की जो risk है वो हम लोग को देखने को मिलेगा, तो ये पूरा आप लोगों ने देखा, glomerulone arthritis के अंदर, कि glomerulone arthritis क्या होता है, इसके definition क्या होती है, risk factor या cozies क्या होते है, इसके types कौन से होते है, pathophysiology क्या होती है, clinical manifestations क्या होते है, diagnostic evaluation क्या होता है, management क्या होता है, इसके complications क्या होते हैं, और उसके बाद में end moment पर nursing diagnosis, जिसके आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझने की कोशिज की होगी और उम्मीद करते हैं कि आप लोग को समझ में भी आया होगा